आजमगढ़ पुलिस का अपराधियों पर शिकंजा, तीन थानों में कार्रवाई, कई गिरफ्तार। आजमगढ़ 10 सितंबर 2024 पुलिस अधीक्षक हेमराज मीना के निर्देशन में जनपद आजमगढ़ में अपराध और अपराधियों पर अंकुश लगाने के लिए 10 सितंबर को विभिन्न थानों पर कार्रवाई की गई। इस दौरान कई अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया और चोरी की घटनाओं का खुलासा किया गया। थाना फूलपुर मारपीट और जान से मारने की धमकी देने के मामले में तुफेल अहमद, तिरपन वर्ष, को गिरफ्तार किया गया। वह नेवादा, फूलपुर का रहने वाला है। तुफेल को भोरमऊ तिराहे के पास से गिरफ्तार किया गया और न्यायिक हिरासत में जिला कारागार भेज दिया गया। थाना तरवा मारपीट और जान से मारने की धमकी के मामले में वांछित अभियुक्त राजन कुमार, 24 वर्ष, को उसके घर से गिरफ्तार किया गया। राजन कोटा, तरवा का रहने वाला है। थाना निजामाबाद चोरी की दो घटनाओं का खुलासा करते हुए धर्मजीत यादव उर्फ कतवारू, नेवादा निवासी, को गिरफ्तार किया गया। उसके पास से एक चोरी की मोटरसाइकिल और एक अवैध चाकू बरामद हुआ।